हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपके लिए जो नुस्खा लाया हूँ वो बालों को घना और काला करने में बहुत ही असरदार सिद्ध होगा। अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके हेल्थ के बारे में नए-नए वीडियो बनाता रहता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये देख लीजिए, ये आपके लिए नुस्खा जो है एक घरेलू रामबाण नुस्खा है जो कि बहुत ही असरदार और आजमाया हुआ नुस्खा है। ये आपको आपके बालों को लंबा और घना करेगा, बल्कि साथ में अगर आपके बाल में कोई पक रहे हैं या फिर वाइटपन आ रहा है या फिर पीलापन आ रहा है या रेडपन आ रहा है, वो सबको दूर करता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, ये कोई भी बना सकता है। जैसे कि आजकल किसी भी मौसम में जैसे आंवला हो, आंवला को आप ये ले लीजिए और इसे छोटे-छोटे पीस में काट करके इस तरह से बना लीजिए। ये देख लीजिए, ऐसे बना के फिर आपकी जो मिक्सी होगा, घर पे मिक्स तो मिक्सी होगा, उसके ज़रिए आप ऐसे इसके नारियल जैसे पाउडर बना लीजिए। फिर आप इसे जो करेंगे, इसका पाउडर को फिर आप जो कि ऐसे जूस बना लीजिए। उसके बाद ये देखिए नारियल जैसा ये जूस बन जाएगा। फिर इसके साथ आप कोई भी लगाने वाला जो भी तेल आप लगाते हैं उसे आप जितना कि जूस होगा आपके मात्रा में उतना ही तेल इसके अंदर डाल दीजिए और फिर इसे जो आप थोड़ा सा बॉईल कर लीजिए, गर्म कर लीजिए। गर्म करने के बाद जब तक ये उबलता नहीं है, थोड़ा सा ये दस पंद्रह मिनट तक उबालिए और उबालने के बाद ये दोनों का मिक्सर तैयार हो जाएगा। जैसे आप नारियल का तेल लीजिए, गोले का तेल या फिर आंवला तेल या फिर कोई शांति का तेल, कुछ भी तेल लगाते हैं वो आप इसमें मिला सकते हैं। और जब ये दोनों मिक्स हो जाएगा आपस में, फिर आप इसे लगा के, जैसे कि आप रात को सोते टाइम शाम को लगाएंगे, शाम को लगाने के बाद आप सुबह उठ जाएंगे। उसके बाद देखिए ये नुस्खा आप कीजिए, करीब पंद्रह से बीस दिन तक करिए। उसके बाद देखिए आपके जो बाल हैं वो खुश्की या फिर लंबे या फिर घने, हर तरह के जितने भी प्रॉब्लम है सब दूर हो जाएगा। अगर आपके बाल जो है पकने लगते हैं तो पका बाल भी काले हो जाएंगे ऑटोमेटिक। ये कुदरती नुस्खा है, इसे आप ज़रूर आजमाइए और आजमा के देखिए कि ये, ये कितना असरदार होता है। और इसके साथ आप जो है ना, अगर आप ये आंवला लेके किसी भी तरह किसी भी हालत में, ये फिर चबा के खाइए या फिर काट के खाइए, उबाल के खाइए, अगर इसके साथ आप ये आंवला खाते लेते हैं, आंवला खाएंगे तो इससे असरदार दुगना हो जाएगा। ये जो नुस्खा है ये डबल तेज़ी से काम करेगा। ठीक है दोस्तों, अगर बनाए हुए नुस्खा आपको समझ आता है और बना पाते हैं तो बना के देखिए और कमेंट में बताइए, और इसे आप अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, लिंक कीजिए, जिससे कि आगे आपके दोस्तों को भी पता लगे। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो।